पाकिसान के फ्यूचिर के लिए बहुत इंपॉटन्ट है वही पर एक्सपर्ट्स के अकॉंडिंग दो हजार चॉवीज के लिए काखजाते नमजद्गी जमा कराई जाने के बाद इलेक्शन की तयार या नेक्स्ट फेस में एंटर हो गई 1973 का आई नाफज होने के बाद से मुन्तखिब होने वाले 12 प्राइम मिनिस्टर में 5 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जनल इलेक्शन में नैशनल इसमली के लिए कैंडिडेट हैं जबके 6 फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की फैमली के मेंबर्स भी इस इलेक्शन में हिस्सा ले र जबकि उनके ब्रधर और फार्मर प्राइम मिनिस्टर शेवाँ सरीफ लहूर, कसूर और कनाची से नैशनल इसम्बली के कैंडिडेट है अगर साउथ पंजाब के बात की जाए तो फार्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गेलानी ने मुल्दान से नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराए है जिबके राजा परवेज अश्रफ जो फार्मर प्राइम मिनिस्टर और स्पीकर नैशनल इसम्बली रहे हैं ने गोजर खान और इम्रान खान ने लोहूर और मियावाली से नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराए है अगर इसी तरह देखा जाएं तो इस बार इंपोर्टन पॉलिटिकल लीडर्स के बच्चे भी इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं फार्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाका नबासी खुद तो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे लेकिन उनके बेटे नादर खाका नबासी नैशनल इसम्बली की सीट की कैंडिडेट है पीपल्स पार्टि के दो फार्मर प्राइम मिनिस्टर जुल्फेकार अली भुट्टो के नबासे और मोहतरमा वेनजीर भुट्टो के बेटे बिलावल भुट्टो जर्दारी लाड़काना और लाहॉर से नैशनल इसम्बली का इलेक्शन लडेंगे एक और फार्मर प्राइम मिनिस्टर मोहमत खान जुने जो मरहूम की जगा उनके बेटे असद जुने जो सांगर से नैशनल इसम्बली की कैंडिडेट है शौर्ट पीरिट के लिए प्राइम मिनिस्टर की सीट पर रहने वाले चौधरी शुजात की जगा उनके दोनों बेटे चौधरी सालक हुसैन गुजराथ से नैशनल इसम्बली और शाफिय हुसैन प्रोवेंशन इसम्बली के लिए कैंडिडेट है जबके मुशरफ दोर में ही पाकिसान के प्राइम मिनिस्टर रहने वाले मीर जफरुला खान जमाली के बेटे मीर जमाली जाफराबाद से नैशनल इसम्बली के सीट के लिए बत और उम्मीदवार सामने आये हैं PMLN के काईद नवाज सुरीव के बेटी मर्यम नवाज भी अपने स्यासी करियर का फर्स्ट इलेक्शन लडेंगी जबके उन्ही के कजन हमजा शहवाज नैशनल इसम्बली के लिए कैंडिडेट है इसके लावा यूसुफ रजा गिलानी के बेटे मूसा गिलानी और अब्दुलकादर गिलानी वल्तान से जनरल इलेक्शन्स कॉंटेस्ट करेंगे पाकिसान के जनरल इलेक्शन दोहजाद शावीज पर पूरी दुनिया की नजरे जमी हुई है अब देखना ये होगा कि इस बार वजारते उजमा का ताज किस पार्टी के सर होगा